कि मैं की विआ इसको निए उसको असा लगता है कि सच्छों वह गटीथ हो रहा है वो वेक्तिका उसके उपर विश्वास होता है और उस मुताबिक वो अपना बरताओ भी करते रहता है तो आज मैं बताने मालू हूँ आपको बहम की बिमारी के बारे में आईए हमारे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक गड़ेकर में मनुविकार सेख्ष्रोग सम्मों दता वैसन मुक्ति तग्यों महाराष्ट में अकोला नागपूर मॉंबई पुने यहां हमारे होस्पिटल से और यहां मनुविकार दत वीडियो में उनका मैं आपको आडियो बताऊंगा सुनाऊंगा तो उनको यह प्राबल्जम है और उनकी एज 40 एस की है और उनको अभी तक मेरे पास में दो तीन बार लाया गया और उनको यह वहां होता है कि उनके करीब के जो लोग है उनके देवर जो है और कोई रिलेट है उनको समझ में आता है कि वह उनके घर में चोरी करते है कपड़े ले जाते कपड़े चोरी करते है रहते ऊपर उनके घर में घुसते ताला तोड़ते है और फिर कपड़े छोटे कर लेंगे बड़े कपड़े होंगे तो काट देंगे कपड़े पैसे चुराएंगे या च मिश्वास है कि वह है ही उनको कोई डाउट ने उसके बार में पुलिस में भी कंप्लेंड किया हुआ है मगर पुलिस ने उसकी ज्यादा मतलब अक्नॉलिजमेंट नहीं किया उसका क्योंकि पुलिस को पता चला को शायर कि भाई ये जो है वो गड़ बाली बात है और कुछ त इने लिए कुछ तो भी कर रहे है अपने बारे में लोग बात कर रहे है तो चले आये उनका वीडियो जो मैंने निका रहा थाम अगर आपको सिर्फ ओडियो सुना रहा हूं वह आपको बताते हूं हाँ जी तो हम अभी इनसी पूस्ते है जो हमारे तरफ इलाज कर रहे है कि वहां क्या हो रहा है आपको क्या एक्सपिरियंस आ रहा है आपको क्या लग रहा है उसके बारे में आपका क्या कहना है कि आपको जो तकलीफ हो रही है उसके बारे में क्या कहना है जरा बताईए जी दोस्त साल पहले ठाई तीन साल पहले से बहुत मतलब समझ में आ गया कि घर में audio video system लगाया और विजियल आड़्स लगें अर उसके तुरू दूसरे लोग मतलब घर की दूसरे लोग बोल रहे हैं लेकिन दूसरे लोग जो बाते कर रहे हैं वो बगार ज़रूरी बाते करते हैं वाज़िप बाते करते हैं जैसे कि मत अबंड पर किचन में ऊपर लगा है और वीजियो पूरा दोनों के मेरा लगा है वह आना तौर है एलीगल है और गवर्णमेंट के तरफ से अगर कोई बात करते हैं मुझसे तो वह अतराइस भी हो जाएगा क्यूंकि परपर शाइन भी उतना ही कर रहे हैं वह सब लोग तो यह जो camera लगा है, audio video लगा है, यह camera लगा है, तो यह काई के लगा है, किसने लगा है, और क्यों लगा है? बस doubt मेरा वही photo studio वाला देवर है, उसी पर पूरा 7% doubt उसी पर है, और किसले लगा है, क्यों लगा है, वो तो वैसिक बहुत ज़ाज़ा पर परिशान कर रहा है, तब डाउट पूरा पूरा उसी के उपर जा रहा है, आपका गहना है कि आपको जो देवर है, उसने वो आपके जर मेरे लगा है, वकर मेरे दिखते हैं कि आपको कहा लगा है? अचा आपको समझ में आता है, लेकिन है कैमेरा ऊटा यह रहता है, फोल्डर उसमें है वो, आपको देवर कामेरे लगा बगा है लेड़ी लाइट के अंदर और वहां से वह शूटिंग करके वह पुरा देख रहा है तो उसने क्यों किया ऐसा क्या कारण परेशान तो बहुत शुरू से कर रहा है वह और आजकल तो और ज्यादा परेशान कर रहा है चाविया हमारे घर की मांगता है भिलाय में सब क्या गलग करके दिया है पूरा बावजुद उसके वह घर के हमारे घरों की चाविया मांगते रहता है चुराता भी रहता है हक से भी मांगता रहता है डुप्लिकेट भी बनाता है हमारे सामने सामने पूरे हपता भर रेगूलर डेली डेली हपता भर ताले तोड़ा है वह सामन दिएूंकि government का भी हो गया है camera क्योंकि बाबा जो ससूर है जब उनकी date हुई तब बोले है पोलिस station से ही बोले कि हम police station से बात कर रहे हैं और investigation हो रही है और बाबा ये complaint करके गए हुए है करके तब इसलिए police station से मतलब मैं घर से 1-0-0 गोलती हूँ जो भी complain कारनी रहती है और complain हो भी रहे है और रमेश बाठकर सर भी बात करते हैं शिवाजी साथम सर भी बात करते हैं बहुत बहुत जहरे आपका आपने बताया हूँ, आपकी तक्रीफ मैं सभता हूँ कि आपको जो तक्रीफ हो से थीक है ना, तो हम आपको में लेंगे बाद में, thank you very much. बाकी जो बाते हैं चाबिया तो वो मांगते ही रहता है हक से और साथ साथ में ATM कार्ड भी चुराता भी है हक से मांगता भी है पैसे रुपए भी हक से मांगता भी है चुराता भी है रखे वे तुरन-तुरन समझ में आ जाता है कि निकल निकाल लिए गया है करके जैसे ही नह बिना पूछे बिना बता है चाबिया डूपलिकेट बनाबना और घर भी पूरा आस्थिवैस्त करके रखते हैं, घर के बरतन भी बड़े बरतन घर के सेट जो सेट होते हैं किचन सेट वगरें वो भी ले जाते हैं दिखते नहीं है ताइम पर समान सब थीक थेंक यू धन्यवाद इनका बाकी चाल जलने इनका बाकी बरताव ठीक रहता है मतलब काम करना नाना धोना खाना पिना सब बाकी चलता है मगर यह सिर्फ एक टॉपिक लिया उनका तो उनको लगता है कि यह हमारी खिलाफ है यह कभी-कभी बढ़ गय साथ है उनको ऐसा लगता है कि टीवी में हमारे बारे में बात चल रही है या रेडियो के ऊपर हमारे बारे में कोई कॉमेंटरी हो रही है या टीवी में उनके बारे में लोग बात्चित कर रहे है या फिर कोई आके हमको पकड़ ले जाएंगा हमारा नाश करने माला है हमा दवाईयां समझो वो लिता नहीं है पेशेंट तो फिर उसको इलाज मतलब इलाज करना वो जरूरी है गर उसको जान बूच के फिर भरती करो या फिर डॉक्टर ने सर्डिफाय करके भी नया दुपाय करना उसके मटाबिक फिर उसकी सर्डिफिकेट ले लेना मेंजिस्ट्र का सरडिफिकेट लेना उसके ऑदर लेकि इसको एडमिट करना और उसका इलाज करना जरूरी है पड़ा तो इसको शॉक्ट में देनी पड़ती है दवायां और शॉक्ट टीमिनट से लोग इसे हो सकता है आप यह वीडियों से लोगों को शेयर करो ताकि लोगों को मालूम बढ़े किया रहे हैं ऐसे काफी सारे लोग है करीब करें मतलब ऐसा है कि हाफ टू वन परसेंट लोग ऐसे होंगी कि जिनको इस शक की बिमारी होंगी शक का विक्तिमत्व होंगा या पैरनेटी साइकोजिस होंगा कि जिसके वज़े से वो परेशान है उनके आजू पाजू को लोग भी परेशान है तो जोरे वीडियो शेयर करो आपको अच्छा झाल करो आपको आपको अपको आपको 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 आप